दोस्तों सब्सक्राइब उत्तराखंड वाला, प्रेस बेल आइकन। हेलो दोस्तों, good morning all of you. आप कैसे हो? I think आप सब लोग ठीक होंगे। तो मैं आज का ब्लॉग है मेरा, जब मुझे कोविड 19 हुआ था उस टाइम मेरी क्या सिचुएशन थी और उस टाइम मैं कहाँ था और मेरी हालत कितनी ख़राब हो चुकी थी। तो जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, आप हमेशा जब भी बाहर घूमते हो मास्क पहन के घूमिएगा और लोगों से डिस्टेंस बनाकर रखिएगा और अपने साथ हमेशा सैनिटाइज़र रखिएगा और खाना खाने से पहले हमेशा अपना हाथ धोएगा। तो चलो, जो लोग मजाक में लेते हैं कोविड 19, तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ था, कैसी सिचुएशन थी जब मुझे 15% 10% समथिंग कोविड 19 हुआ था। चलो मैं आप को दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिंह बिष्ट है और मैं उत्तराखंड से बिलोंग करता हूँ। जब कोविड 19 दोबारा 2021 में फैल चुका था, उस टाइम मैं दिल्ली में था और वहाँ जॉब कर रहा था। तो मैं बताना चाहूँगा मेरे साथ क्या हुआ जब मैं कोविड 19 positive निकला। एक दिन क्या हुआ, मैं रात को खाना खा के सो रहा था। उस टाइम मुझे नींद नहीं आई सुबह 4 बजे तक। 4 बजे बाद मुझे नींद आ चुकी थी और मैं सुबह 8 बजे उठा। सबसे पहले उठने के बाद मेरे सिर में थोड़ा भारी दर्द हो रहा था और थोड़ा फीवर भी हो रहा था और मेरे गले में भी थोड़ा दर्द हो रहा था, जिस वजह से मुझे थोड़ा कफ सा महसूस होने लगा। <clears throat> तो उस टाइम दिल्ली में बहुत ज़्यादा केस आ रहे थे कोविड 19 के। तो उस टाइम मैंने ऐसे ही मैं मार्केट गया और वहाँ से मैंने एक पैरासीटामोल ली और पैरासीटामोल लेने के बाद मैंने पैरासीटामोल खा ली थी। उसके बाद भी मुझे कुछ ठीक नहीं हुआ और कुछ टाइम बाद मैं सो गया और एक दिन मैं पूरा सोया रहा। मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। मैं और मेरे दोस्त कोविड टेस्ट करवाने गए। वहाँ स्कूल में, जो आपने दिल्ली में सुना होगा जैन स्कूल, जैन स्कूल के बगल में एक स्कूल था। हम वहाँ टेस्ट करवाने गए, मैं और मेरे दोस्त। वहाँ बहुत सारी भीड़ हो रखी थी। भीड़ होने की वजह से वहाँ कोविड टेस्ट में थोड़ा टाइम लग रहा था, इसीलिए हम, हमें थोड़ा टाइम लगा। वहाँ बहुत सारी लाइन लगी हुई थी, जिसमें से बहुत से लोग कोविड 19 पॉजिटिव निकल रहे थे और बहुत से लोग नेगेटिव निकल रहे उनमें से मैं और मेरे दोस्त लाइन में लगे। लाइन में लगने के बाद हमारा टेस्ट हुआ। टेस्ट होने के बाद पाँच मिनट बाद रिपोर्ट आया, जिसमें से मेरे दोस्त नेगेटिव आया और मैं पॉजिटिव आया। इसमें से थोड़ा हम घबराने लग गए, जिस वजह से <clears throat> बहुत सारा डर डर जैसा लगने लगा, लेकिन हो चुका था तो क्या कर सकते थे। उसके बाद क्या हुआ, रिपोर्ट आने के बाद मेरे दोस्त और मैं घबरा गए। घबराने के बाद हमें कहा गया, जो आप पॉजिटिव हो आपको सत्रह दिन का क्वारंटीन रहना पड़ेगा। हम जितने लोग पॉजिटिव आ चुके थे उनको अलग किया गया था। उसके बाद उन्होंने कहा आपको सत्रह दिन का क्वारंटीन रहना पड़ेगा, लेकिन मैं अपने दोस्त के साथ नहीं रह सकता था क्योंकि उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी और उसको भी हो सकता था। इसलिए इसीलिए डॉक्टर ने कहा आपको होम QUARTINE CENTRE में रहना पड़ेगा हमारे यहाँ। तो वो उसके बाद उन्होंने एक एंबुलेंस बुलाई और एंबुलेंस बुलाने के बाद हमें जो कोविड 19 से पॉजिटिव थे उनको बिठाया गया और अपने होम QUARTINE CENTRE में ले गए। वहाँ ले ले जाने के बाद उन्होंने हमारा हमारा नाम लिखा, हमारी पूरा आधार कार्ड मांगा, सब मांगा उन्होंने। उसके बाद <clears throat> मैं बताना चाहूँगा वहाँ कैसी सिचुएशन थी, कितने लोग वहाँ थे। जैसे कि दोस्तों, <clears throat> जब मैं QUARTINE CENTRE में पहुँचा, वहाँ बहुत सारे लोग थे जो कि डिस्टेंस बनाकर रखे हुए थे। उसके बाद मेरे साथ एक और उत्तराखंड का लड़का था जो कि <clears throat> मेरी एज का था और मेरी हाइट का था, और हम दोनों को उन्होंने <clears throat> अपना रूम दिखाया, जिसमें से दो, एक रूम में दो रूम थे जहाँ पे दो बेडरूम लगे थे और उन्होंने हमें वो वाला रूम दे दिए, दे दिया दे दिया। देने के बाद हमें <clears throat> फर्स्ट दिन वहाँ बहुत बेकार लगा, क्योंकि जब हम कोविड 19 से पॉजिटिव हो चुके थे तो हमें बहुत बेकार लगा। उसके बाद क्वारंटीन में उन्होंने हमें एक एक रूम दे दिए गए सेपरेट सेपरेट, जहाँ एक एक बेडरूम लगा था। बेडरूम लगने के बाद हमारी हालत बहुत ख़राब हो रही थी उस टाइम। हमने कुछ सोचा नहीं उस टाइम। हमें बहुत ज़्यादा बुखार आ रहा था, बुखार बहुत बेकार सा बुखार। उसके बाद क्या हुआ, जैसे कि रात के आठ बजे बज गए, वहाँ हमें एक माइक पे आवाज़ सुनाई गई, अनाउंसमेंट। वहाँ वहाँ एक माइक पे अनाउंसमेंट हो रही थी, आप अपना खाना लेने आ जाओ।
आपका खाना तैयार है। जिसमें से नेक्स्ट डे क्वारंटीन सेंटर में मैं बताना चाहूँगा क्या हुआ उस नेक्स्ट डे मेरे साथ। <clears throat> जब मैं सुबह 8 बजे उठा, उस टाइम माइक पे अनाउंसमेंट हो रही थी, आपका नाश्ता तैयार है, आप नाश्ता लेने आ जाओ। तो हम 8 बजे वहाँ नाश्ता मिलता था हमें। 8 बजे नाश्ते में हमें हमेशा अलग अलग वैरायटी का खाना मिलता था, हमेशा नई नई वैरायटी, और उसके साथ एक चाय भी मिलती थी। और फिर हमें 10 बजे अनाउंसमेंट होता था, आप अपनी मेडिसिन लेने आ जाओ, जिस जिसको जिस चीज़ की तकलीफ़ हो रही है। हम फिर 10 बजे अपनी मेडिसिन लेने जाते थे 10 बजे। उसके बाद बारह बजे बारह बजे लंच लंच का टाइम होता था। उसके बाद लंच का अनाउंसमेंट होता था। वहाँ का खाना बहुत बढ़िया था। बारह बजे जब खाना मिलता था हमें, बारह बजे हमें हमेशा रोटी, चावल, दाल और सब्जी और दाल हमेशा अलग होती थी वहाँ। और उसके बाद हमें <clears throat> शाम के 4 बजे अनाउंसमेंट आती थी कि आप अपनी चाय और बिस्किट लेने आ जाओ वहाँ, और हम चाय और बिस्किट लेने जाते थे। उसके बाद हमें रात को 8 बजे डिनर, रात का खाना मिलता था, जो कि बहुत अच्छा होता था, टेस्टी। और उस टाइम हमारी हालात भी बहुत ख़राब हो रखी थी, हमें फीवर हो रहा था, गले में दर्द हो रहा था, खांसी हो रही थी जिस टाइम हम क्वारंटीन सेंटर में थे। पर क्या करें, <clears throat> हमें वो सब झेलना पड़ा था वहाँ। वहाँ की सिचुएशन भी बहुत ख़राब हो रखी थी। वहाँ बहुत से लोग थे जो कोविड 19 से पॉजिटिव थे। वहाँ बुज़ुर्ग लोग और हम जैसे लोग, बहुत सारे लोग थे वहाँ जो कोविड 19 से पॉजिटिव थे, और लोगों की हालत वहाँ बहुत ख़राब हो रखी थी, जिस वजह से वहाँ बहुत से लोग ठीक भी हो ठीक होकर निकल रहे थे 10 दिन बाद। तो मैं बताना चाहूँगा, जब मैं क्वारंटीन सेंटर में था तो मेरी हालत बहुत ख़राब हो रही थी। मुझे 7 दिन तक बुखार आया, फीवर हो रहा था 7 दिन तक, और मुझे लूज मोशन भी हुआ और गले में दर्द हो रहा था, खांसी भी बहुत सारी हो रही थी, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी मुझे। और मैं क्वारंटीन में टाइम बिताने के लिए मैं थोड़ा बाहर घूम लेता था। दिन भर हमें केवल वहाँ घूमना था और आराम करना था, और हमें हर चीज़ टाइम पे देते थे वो लोग। तो वहाँ का क्वारंटीन सेंटर बहुत अच्छा था। वहाँ हर 10 दिन के बाद सभी लोग ठीक होकर निकल रहे थे और उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आ रही थी 10 दिन के बाद, <clears throat> जो कि वहाँ सुल्तानपुरी दिल्ली में क्वारंटीन सेंटर बनाया और रख बनाया था उन्होंने, जो कि बहुत अच्छा क्वारंटीन सेंटर था। इसीलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, कभी भी कोविड 19 मजाक में मत लीजिएगा, क्योंकि जिसको पता है कितना तकलीफ़ होती है, कितना दर्द होता है जब कोविड 19 होता है। इसीलिए हमेशा आप मास्क पहनिएगा, सैनिटाइज़र अपने साथ हमेशा रखिएगा और हमेशा डिस्टेंस बनाकर रखिएगा और और कभी भी कोविड 19 को मजाक में मत लीजिएगा, क्योंकि कोविड 19 बहुत ख़तरनाक डिसीज़ है, जिसकी वजह से आपको 5 बीमारियां एक साथ हो जाती है। खांसी, जुकाम, गले में दर्द, फीवर, लूज मोशन, चेस्ट में पेन, ये सारी बीमारी कोविड 19 में हो जाती है। तो मैं बताना चाहूँगा, हमें कोविड 19 जब हुआ तो हमें मेडिसिन वहाँ vitamin C, multivitamin, paracetamol और खांसी की दवाई दे दी जाती थी। कोविड में मेरी सिचुएशन बहुत ख़राब हो चुकी थी। मुझे दस सात दिन तक बुखार आया और मैं 7 दिन तक पैरासीटामोल की गोलियाँ खाता रहा। उसके बाद बहुत सारी मैंने पानी पिया, बहुत सारा, रोज़ मैं 1 लीटर 2 लीटर रोज़ पानी पीता था मैं, जिस वजह से 7 दिन बाद मुझे कुछ अच्छा फील हुआ। 8वां दिन मेरा बुखार ठीक हो गया। उसके बाद थोड़ा मुझे अच्छा महसूस होने लग गया कि वाह, अब मेरा बुखार भी चला गया, बहुत अच्छा लगा मुझे। उसके बाद भगवान से मैंने प्रार्थना की किसी को कोविड ना हो जाए। अब बहुत तकलीफ़ होती है कोविड 19 में पॉजिटिव, जब आदमी पॉजिटिव निकलता है बहुत दर्द सहना पड़ता है। इसीलिए हमेशा मजाक में मत लीजिए कोविड 19। तो मैं आपको आज तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। तो please like, share and subscribe ज़रूर करिएगा my channel. Thank you, bye bye. अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें।